Hello everyone and welcome to the Chem Affinity. तुम सब जानते हो IISER Kolkata integrated PhD program provide करता है, ठीक है, लेकिन इस साल वो एमएससी प्रोग्राम प्रोवाइड कर रहा है। जो इंटीग्रेटेड पीएचडी प्रोग्राम है उसका एडवर्टाइजमेंट आ चुका है, उसका जो कौन-कौन डिपार्टमेंट उसके लिए एप्लीकेबल है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उससे जाके तुम चेक कर सकते हो, ठीक है। लेकिन इस साल जो नया है वो है एमएससी इन केमिस्ट्री, वो इस साल से नया वो स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। इसके बारे में डिटेल्स में जानेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर तुम ये चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेशन रिलेटेड वीडियो सबसे पहले तुमको पहुंचाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। बहुत सारे स्टूडेंट इंटीग्रेटेड पीएचडी नहीं करना चाहते, ठीक है, उसके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगा IISER से एमएससी प्रोग्राम करने के लिए, ठीक है। और जो नंबर ऑफ इंटेक है, जो इंटीग्रेटेड पीएचडी था उसमें इंटेक कैपेसिटी था एट स्टूडेंट के लिए, ठीक है, लेकिन जो एमएससी प्रोग्राम है उसमें ट्वेंटी कर दिया है इंटेक कैपेसिटी। तुम समझ रहे हो ना, बहुत ज़्यादा तुम्हारे पास आ, मौका है कि IISER से एमएससी करने के लिए, ठीक है। तो, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, जो बैचलर डिग्री है वो तीन साल के, उसमें केमिस्ट्री एज ए सब्जेक्ट होना चाहिए तो तुम अप्लाई कर सकते हो। अगर तुम बीएससी के थर्ड ईयर में हो तब भी तुम अप्लाई कर सकते हो। तो रिक्वायर्ड मार्क्स कितना है, कितना तुमको मार्क्स जरूरत है इसके लिए, तो इसके लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना जरूरी है, ठीक है। अगर तुम तुम्हारा बीएससी का थर्ड सेम मतलब सिक्स सेम में हो और फाइनल सेम में हो तो तुम्हारे तो अभी तक रिजल्ट आया नहीं है, तो तुम्हारे जो फिफ्थ सेम तक जो नंबर है उसको ही कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। और जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो क्या है, रिजर्वेशन पॉलिसी है जो गवर्नमेंट का रूल है इंडिया का वही है, ठीक है। तो कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए, देखो यहाँ पर एक ध्यान देने वाला चीज़ है, जो जैम क्वालिफाई कर चुका है वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में और ट्वेंटी ट्वेंटी टू में वो दोनों अप्लाई कर सकते हो। जो क्वालिफाई है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में और ट्वेंटी ट्वेंटी टू में वो दोनों अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या है, देखो तुम्हारा जो ग्रेजुएशन हुआ था ना वहाँ पर क्या-क्या सब्जेक्ट होना जरूरी है, देखो ये ध्यान से ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो केमिस्ट्री है उसके साथ में मैथमेटिक्स एंड बायोलॉजी और फिजिक्स चाहिए, ठीक है। अगर तुम्हारे केमिस्ट्री ऑनर्स है तो तुम्हारा फर्स्ट ईयर में अगर मैथमेटिक्स है तो भी चलेगा और सेकेंड ईयर में फिजिक्स है तो भी तुम अप्लाई कर सकते हो, और बायोलॉजी है तब भी तुम अप्लाई कर सकते हो। अगर तुम्हारे कंप्यूटर साइंस और और कुछ सब्जेक्ट है तो तुम अप्लाई नहीं कर सकते हो। ये बहुत ध्यान देना वाला चीज़ है, तो ये ध्यान में रखना, देन उसके बाद ही अप्लाई करना। देखो कैसे अप्लाई करना है, वो यहाँ पर एक न्यू एप्लीकेशन लिंक दे देंगे, उस वो तुमको हम आ, बोल देंगे, डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, लेकिन अभी तक वो प्रोवाइड नहीं किया गया है। आ, पूरा वीडियो ध्यान से देखना, लास्ट में एंड में बता दूंगा कैसे करना है। देखो देखो क्या क्या डॉक्यूमेंट जरूरी है। मार्कशीट चाहिए तुमको, certificate all examination starting from the secondary examination, ये चाहिए कब, जब तुमको इंटरव्यू इंटरव्यू के लिए पूछा जाएगा, ठीक है। तो आ, ये सब छोड़ दो, पहले तो सिलेक्शन प्रोसीड्योर देख लो, ठीक है। जो तुम जैम दिया है, जैम के जो रैंक आया है उसके बेसिस पे तुमको शॉर्ट लिस्ट करा जाएगा, ठीक है। उसके बाद तुमको इंटरव्यू के लिए बोलेंगे और इंटरव्यू ऑनलाइन ही होने वाला है शायद। और जो इंटरव्यू है अगर उसमें तुम क्वालिफाई हो गया देन तुमको एडमिशन के लिए वो बोलेंगे। देखो कैसे एडमिशन होता है, पिछले साल थाउजेंड के आसपास हो गया था IISER Kolkata में जो कट ऑफ आया था, मतलब जिस तक वो बुलाया था, तो उस साल एट स्टूडेंट लेने के लिए 190 स्टूडेंट, लगभग 190 स्टूडेंट के वो इंटरव्यू के लिए बुलाया था। तो इस बार 20 है, तो उससे भी ज़्यादा बोलेंगे शायद थ्री हंड्रेड स्टूडेंट को वो इंटरव्यू के लिए वो मेल करेंगे और शॉर्टलिस्ट करेंगे, ठीक है। उससे उसके बाद ट्वेंटी स्टूडेंट फाइनल होगा, ठीक है। तो बहुत सारा अपॉर्चुनिटी है, हज़ार के बाद भी चला जाए, ठीक है। तो तो अगर तुम्हारे रैंक जैम में हज़ार के आसपास है तो भी तुम अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया है, based on the JAM chemistry rank application will be shortlisted and called for interview, ठीक है। और candidates will be selected on the basis of interview performance. तो यही था। और इम्पोर्टेंट डेट क्या है, देखो जो एप्लीकेशन पोर्टल है वो अभी तक ओपन नहीं हुआ है, तो कब ओपन होगा? अगर तुम हमारे चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो कहीं पर जाने का ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आ जाएंगे और कहीं पर जाने का ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले हम इंफॉर्मेशन देंगे। ये इंफॉर्मेशन यूट्यूब में कभी कहीं पर नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक्सक्लूसिव है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और एप्लीकेशन कब खुलेगा, कब क्लोज होगा वो अभी तक नहीं बताया बताया है। जब यहाँ पर मेंशन कर देंगे तो हम तुरंत उसके ऊपर वीडियो बना के अपलोड कर देंगे, ठीक है। और इंटरव्यू के लिए जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट है इंटरव्यू के लिए उसको जो रिजल्ट आएगा 17 मई 2020, और इंटरव्यू कब तक चलेगा 23 से 24 मई तक होगा, ठीक है। जो पब्लिकेशन ऑफ इंटरव्यू रिजल्ट होगा वो फर्स्ट जून होगा, वो वगैरह वगैरह वो बाद में देखेंगे, ठीक है। पहले तो तुम तुम्हारे पहले क्या चेक करना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करो। अगर तुम एलिजिबल हो देन अगर तुम्हारा जैम में रैंक इस साल हज़ार के आसपास है तो तुम अप्लाई कर दो, ठीक है। आ, तो बहुत एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मास्टर करने के लिए IISER Kolkata से जनरली होता नहीं है, इस साल नया ओपन हुआ है तो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, इसको आ, इसको अच्छा काम में लगाओ और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना ऐसे इन्फॉर्मेशन पाने के लिए, ठीक है। तो thank you and God bless you all.